हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. तो भाई फाइनली मैं आपके सामने उपस्थित हूं इकोनॉमिक्स लेकर। बहुत समय से आप लोगों की बहुत तरह की मांग चल रही थी इकोनॉमिक्स के अलग अलग भागों को कवर कराने के लिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं, अर्थव्यवस्था मैं पढ़ाता हूं StudyIQ IAS Hindi में, और रमेश सिंह की मेरी एक सीरीज है जो कि काफी हद तक हम कवर कर चुके हैं, थोड़ा सा उसमें काम बाकी है, तो उसको लेकर आप लोग बहुत समय से, आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों की मांग आती रहती थी, आदेश आता रहता था कि उसको कंप्लीट किया जाए, उसमें जो थोड़ा काम बाकी है वो कराया जाए। लेकिन साथ के साथ बहुत सारे विद्यार्थियों का ये भी एक जो है, उनके बहुत सारे विद्यार्थियों की ये भी एक मांग आती थी कि इकोनॉमिक्स विषय जो है, इस विषय को समझने के लिए टूल्स कहां से लाएं, इस विषय को समझने के लिए जो आवश्यक जानकारी है वो हम कैसे प्राप्त करें, इस बारे में आप लोगों के बहुत सारे सवाल आते थे। तो भाई आ, काफी सोच विचार इस बारे में हमने किया कि भाई क्या करें, समय का बहुत ज्यादा अभाव रहता है मेरे पास, आ, लेकिन उसके बाद भी यह तय किया गया कि रमेश सिंह जो है उसको कराने के पहले जो इकोनॉमिक्स का एक बेसिक चीज है, जो एक जिसको हम कहते हैं बिल्कुल बेसिक इकोनॉमिक्स, जो कि एनसीईआरटी किताबों में दी गई है, और एनसीईआरटी किताबें UPSC के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं। मतलब अगर कोई भी आपसे ये कहता है कि एनसीईआरटी जरूरी नहीं है तो वो गलत कहता है। हाँ, इस बात को लेकर लोगों के मत अलग हो सकते हैं कि एनसीईआरटी कब पढ़नी चाहिए, शुरू में या बाद में या बीच में, वो एक अलग बात है, लेकिन एनसीईआरटी तो UPSC के लिए आवश्यक है। तो ये जो बेसिक एनसीईआरटी की किताबें हैं, पहले एक बार इनको अपने विद्यार्थियों को करा लें, ये एक मत बना, ये एक आम सहमति बनी हमारी टीम में, और इस आम सहमति के आधार पे आप सबके सामने आज मैं उपस्थित हूं इकोनॉमिक्स एनसीईआरटी को लेकर। तो यार ये एक लेक्चर सीरीज होगी, छोटे लेक्चर्स होंगे इसमें, आधे घंटे के आसपास का एक लेक्चर होगा। वीक में तीन दिन आएगी, सोमवार को आएगी, बुधवार को आएगी, शुक्रवार को आएगी। तो सप्ताह में तीन दिन इकोनॉमिक्स के लेक्चर की ये सीरीज आप लोगों के साथ चलेगी, और हम कोशिश करेंगे कि एनसीईआरटी के जो इकोनॉमिक्स के अध्याय हैं उनको हम पूरी तरह से पढ़ के समझ के आ पाएं। इस लेक्चर सीरीज के अंत में मुझे मैं अभी मैं एग्जैक्टली नहीं बता सकता कि इसमें कितने लेक्चर्स आएंगे और ये कितने दिन चलेगी, ये मैं नहीं बता सकता, क्योंकि निर्भर करता है कि भाई कितना समय लगता है, कितना विस्तार से मैं इसको पढ़ाता हूं। ऐसा कोई मैं प्री प्लान करके नहीं बैठा हूं कि एक महीने में खत्म कर दूंगा या दो महीने में खत्म कर दूंगा, ऐसा कोई मेरा पूरा पहले से स्थापित विचार नहीं है। लेकिन तब भी मैं लक्ष्य बस एक है कि जब ये लेक्चर सीरीज खत्म हो तब आप सभी को एनसीईआरटी का जो इकोनॉमिक्स है उसमें किसी तरह का कोई डाउट ना बचे और उसमें से पूछा गया सीधा या इनडायरेक्ट कैसा भी सवाल जो है वो UPSC भले प्रीलिम्स में आए चाहे मेंस में आए, आप लोग बिना किसी तनाव के, बिना किसी समस्या के उसको हल कर पाएं। ठीक है, ये इसका लक्ष्य है। अब इसमें आप लोगों से क्या-क्या अपेक्षाएं होंगी, क्योंकि सीरीज है तो आज का लेक्चर जो है बस थोड़ा सा आज पढ़ेंगे, बाकी जो है पहले थोड़ा सा एक रूल्स, नियम जो होते हैं, नियम हम सेट कर देंगे। तो भाई दो तीन इस लेक्चर सीरीज के फंडामेंटल नियम हैं जो मैं आपको बताए देता हूं। इस लेक्चर सीरीज के फंडामेंटल नियम क्या हैं? सबसे पहली चीज तो यह है कि इसमें हम केवल वही पढ़ेंगे जो एनसीईआरटी में है, क्योंकि ये एनसीईआरटी के लेक्चर्स हैं, ये याद रखिएगा। तो इसमें आप जो है, मैं आग्रह ये करूंगा कि एनसीईआरटी के ब-, अब मैं ये भी आपको बता दूं कि कोई जरूरी नहीं है कि सारी इकोनॉमिक्स एनसीईआरटी में दी हो, उसके बाहर भी इकोनॉमिक्स होती है जो कि आपको हम रमेश सिंह में पढ़ाते हैं या फिर बैचेस में पढ़ाते हैं, ये बात सही है। तो इस लेक्चर सीरीज में हमारा जो बेटा, अ, दायरा होगा वो केवल एनसीईआरटी की किताबों तक का ही होगा। तो कृपया इस लेक्चर सीरीज में ये ना कहें कि सर आप ये वाला कॉन्सेप्ट भी पढ़ा दीजिए, ये लेक्चर सीरीज एनसीईआरटी की है, मैं किसी अन्य लेक्चर सीरीज में पढ़ा दूंगा, चाहिए तो मैं अलग से यूट्यूब पे वीडियो लेकर कुछ और टॉपिक होंगे तो बता दूंगा, आप चिंता मत कीजिए। लेकिन ये वाली लेक्चर सीरीज में कृपया ये अनुशासन बनाकर रखें कि इसमें जो एनसीईआरटी में दिया गया है इसमें हम केवल वो पढ़ने की कोशिश करेंगे। हाँ, ऑब्वियसली अगर उसको समझाने के लिए मुझे उदाहरण लेने पड़ते हैं बाहर से, बाहर से कुछ और जो है, आ, कुछ केस स्टडीज लेनी पड़ती हैं, भाई एनसीईआरटी के अंदर जो चीजें दी हैं अगर वो बहुत आसान नहीं दी हैं तो आपको समझाने के लिए कुछ उदाहरण, केस स्टडीज वगैरह लेने पड़ते हैं, तो वो मैं लूंगा, लेकिन एनसीईआरटी के बाहर इस लेक्चर सीरीज में नहीं जाएंगे। ये बात क्लियर है? तो ये मैं आपको पहले ही दिन बता रहा हूं ताकि बाद में आप इस बात को लेकर नाराज ना हो कि भाई ये तो पढ़ाया ही नहीं, वो तो पढ़ाया ही नहीं। तो यार ये क्लियर है कि एनसीईआरटी के अंदर ही हम इसमें रहेंगे, जो एनसीईआरटी कहती है वो हम करेंगे। दूसरी चीज इसमें क्या है, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, इन चार क्लासेस की एनसीईआरटी होती है। तो नाइन्थ और टेंथ की तो बेसिक है, हम पूरी पढ़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी हैं उनमें हम केवल मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे, याद रखिएगा, उनमें हम केवल मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स हम नहीं पढ़ेंगे। वो ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं? माइक्रो इकोनॉमिक्स बेटा बहुत ज्यादा मैथमेटिकल होती है और वो आपसे UPSC में कभी भी नहीं पूछी जाती। माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है वो बहुत ज्यादा मैथमेटिकल है, ग्राफ ड्रॉ करने पड़ेंगे आपको, बहुत सारे कर्व समझने पड़ेंगे, जो कि आपसे कभी भी UPSC में नहीं पूछा जाएगा।
माइक्रो इकोनॉमिक्स उन बच्चों के लिए होती है जो मास्टर्स या ग्रेजुएशन लेवल पर आगे जाके इकोनॉमिक्स को एक विषय के तौर पे पढ़ने वाले हैं। तो जो इकोनॉमिक्स की जो थ्योरीज है वो सब आपको माइक्रो इकोनॉमिक्स में मिलेंगी। वहीं मैक्रो इकोनॉमिक्स में एक देश की अर्थव्यवस्था कैसे काम करती है वो पढ़ाया जाता है। तो हम चूंकि UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स पर फोकस करेंगे। माइक्रो इकोनॉमिक्स में से कोई कोई कर्व इत्यादि अगर मुझे लगेगा कि वो काम का है तो मैं कुछ कुछ पढ़ाऊंगा, अदरवाइज माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है उसको हम हाथ नहीं लगाएंगे, वो अननेसेसरी है। याद रखिएगा, अगर आप किसी अन्य स्रोत से भी पढ़ते हैं, आप खुद से किताबें भी पढ़ रहे हैं, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स ना पढ़ें, उसका कोई औचित्य नहीं है, उसका आपकी परीक्षा के लिए कोई उपयोग नहीं है। हां, अगर आप ट्वेल्थ के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपके काम का वो हो सकता है। लेकिन ये जो क्लास सीरीज है ये UPSC के लिए है, तो इसमें इस, इस माइक्रो इकोनॉमिक्स का कोई योगदान नहीं होगा। हम सिर्फ मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। क्लास में मैं पढ़ाऊंगा, जनरली मैं पढ़ाते हुए जो प्रयोग करूंगा वो NCERT का पीडीएफ प्रयोग करूंगा, NCERT की किताब का पीडीएफ, पीडीएफ में पुस्तक का प्रयोग करूंगा और साथ के साथ एक ऐसे नोट पर मैं लिखूंगा। नोट्स मैं ये इस तरह से बनाता रहूंगा, जो भी मैं इंपॉर्टेंट चीज पढ़ा रहा हूं उसके इंपॉर्टेंट स्क्रिबल पॉइंट्स जो है मैं यहां पर नोट में लिखता रहूंगा। ये नोट्स जो है वो आपसे मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। ये नोट्स जो है मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएंगे। तो ऐसा आपको कोई बहुत ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है कि भैया ये क्या बोला सर ने, इसको हम सब लिखें। जो बोर्ड पे मैं लिख रहा हूं वो लिखने की आपको जरूरत नहीं है। अगर कोई और चीज मैं पढ़ा रहा हूं, समझा रहा हूं, जिसको आप नोट करना चाहते हैं तो कृपया कीजिए। ये मैं आग्रह करूंगा कि जो भी, जब भी क्लास करते हैं तो कृपया पेपर और पेन साथ लेकर बैठे, है ना। ऐसे ना बैठे जैसे कोई फिल्म देखने बैठे हैं। उससे क्या होता है, जनरली एटीट्यूड प्रभावित होता है। तो आप अपना एटीट्यूड जो है वो ऐसा रखें कि आप एक विद्यार्थी हैं और आप कुछ सीखने आए हैं, ऐसा नहीं कि आप कोई पिक्चर देखने आए हैं कि आराम से आप लेटे हुए हैं और लेक्चर देख रहे हैं। थोड़ा, थोड़ा सा इन्वॉल्व होके, थोड़ा गंभीर होके देखें तो आपको बेहतर समझ में आएगा। ये जो मैं लिख रहा हूं ये मैं आपसे प्रेजेंटेशन, ये इसका पीडीएफ बना के मैं आप लोगों से शेयर कर दूंगा, तो इसको लेके बहुत ज्यादा चिंतित होने की कोई आवश्यकता आपको है नहीं, ये आपको मिल जाएगा। ठीक है जी, इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधी सीधी बात है। तो भाई ये, ये हो गया, NCERT में पढ़ेंगे, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ ऐसे पढ़ेंगे, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, प्रश्न जो है, अगर आपके पास कोई डाउट्स हैं, अगर आपके पास कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं, आप ईमेल भी कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी आप लोगों को पता ही है, Atul dot Jain at the rate StudyIQ dot com. ठीक है जी, ये ईमेल आईडी है, इसको याद रखें। कृपया, जैसा आप मेरी बाकी क्लासेस में भी जानते हैं, अनुशासन मुझे थोड़ा पसंद है, कृपया अनुशासन बनाकर रखें। आप जो लिखते हैं, कमेंट करते हैं, सवाल पूछते हैं, उसमें अनुशासन बनाकर रखें। याद रखें आप यहां सीखने आए हैं। अगर आप सीखने आए हैं तो आपका माइंडसेट सीखने वाला ही होना चाहिए। अगर आप यहां बैठकर बाकी विद्यार्थियों के साथ झगड़ा करना शुरू करेंगे, राजनैतिक चर्चा परिचर्चा करना शुरू शुरू करेंगे, एक दूसरे के धर्म जाति पर एक दूसरे को गालियां देना शुरू करेंगे, तो मैं आपको ब्लॉक करा दूंगा। मैं एकदम क्लियर हूं इस चीज में लेके, क्योंकि द हिंदू में फिर भी क्योंकि वो एक समाचार पत्र से जुड़ा कार्यक्रम है, मैं थोड़ा बहुत अनुमति दे देता हूं कि आप जो है आप लिख दीजिए कुछ कुछ, कोई बात नहीं। इस क्लास में क्योंकि ये विषय वाली क्लास है, इसकी गंभीरता बिल्कुल भी नहीं जानी चाहिए। आप में से जो लोग मेरे साथ P2I में पढ़े हैं, आपको पता होगा कि मैं उसमें कितना ज्यादा सख्त हूं और उतनी ही सख्ती मैं यहां पर भी करने वाला हूं, यह याद रखिएगा। विषय जब मैं पढ़ाता हूं तब विषय को लेकर मैं बहुत ज्यादा सख्त हूं, तो ये सख्ती, ये स्ट्रिक्टनेस जो है वो इस लेक्चर सीरीज में भी रहेगी। अगर किसी ने भी किसी प्रकार का अनर्गल टिप्पणी, है ना, ये जो कांग्रेस बीजेपी आजकल चलता रहता है पूरे समय, ये सब इस प्रकार की उल्टी सीधी बातें करने की कोशिश की तो वो उसको इस चैनल से मैं ब्लॉक करवा दूंगा। ये मैं एकदम क्लियर हूं, मतलब ये मैं आपको एकदम स्पष्ट तौर पे बता रहा हूं। यहां पढ़ने आए हैं कृपया पढ़िए, राजनीति कहीं और जाके कीजिए, यहां मत कीजिए। तो ये अनुशासन जो है, किसी भी विद्यार्थी के बारे में अशोभनीय टिप्पणी मत करें, एक दूसरे से चिट चैट ना करें, खासतौर पे महिला विद्यार्थियों के साथ कोई उल्टी सीधी बातें ना करें, ये शोभा नहीं देता। मतलब मैं इसको जीरो टॉलरेंस है यार मेरी, मैं इन चीजों को लेके बहुत ही स्ट्रिक्ट हूं, बहुत ही क्लियर हूं। जो भी ये सब करता है उसको मैं ब्लॉक कर देता हूं, मतलब वो, वो, वो उसका पॉइंट नहीं है, वो पढ़ने आया भी नहीं तो उसका क्यों टाइम खराब किया जाए, बाकी लोगों का भी क्यों टाइम खराब किया जाए। तो ये आपको ध्यान रखना है हमेशा। आपके सलाह जो है, आपकी मशवरा जो है, आपको कोई फीडबैक देना है, उसके लिए हम लोग हमेशा तैयार हैं। आप मेरे को भी दे सकते हैं, हमारी टीम में भी किसी को दे सकते हैं, और हम लोग हमेशा उस पर काम करने को तत्पर हैं। ठीक है जी, अच्छे पॉजिटिव मन के साथ आइए, डरना बंद कीजिए इकोनॉमिक्स से। मुझे पता है बहुत लोगों को बहुत डर लगता है, बहुत आसान विषय है, सबसे इंटरेस्टिंग विषय है पूरे सिलेबस का। डरना बंद कीजिए, एकदम दिल खोल के पढ़िए, कुछ नहीं होगा, सब मैं सिखा दूंगा। ऐसा कुछ नहीं है जो आपको मैं नहीं सिखा सकता, कम से कम इकोनॉमिक्स में। ठीक है, तो ये दिमाग से डर निकाल दो कि अरे इकोनॉमिक्स तो बड़ा मुश्किल होता है, मैं तो बड़ा एवरेज विद्यार्थी रहा हूं आज तक, मुझसे कैसे होगा, सब निकाल दो। आप आ गए हो मेरे पास, कोई डरने की बात नहीं है, पूरा इकोनॉमिक्स करा दूंगा, आपको पता भी नहीं चलेगा पूरा हो गया। फिर आप देखोगे अरे ये तो सारे सवाल हो रहे हैं, ये मेरे साथ हो चुका है। ये अब मेरे साथ जो जिन लोगों ने रमेश सिंह देखी है वो जानते हैं कि कैसे आराम आराम से प्यार प्यार से पढ़ा पढ़ा के, P2I जिन्होंने किया है वो जानते हैं कैसे प्यार प्यार से पढ़ा पढ़ा के फिर मैं दिखाता हूं कि ये देखो आपको आसान लग रहा है ना, देखो यही तो पूछा जाता है, वो अलग नहीं पूछा जाता UPSC में, कोई रॉकेट साइंस नहीं पूछते, वो डर लगता है लोगों को फालतू का।
वो आप यही पढ़ लो, बस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसान है, सब मजे में पढ़ाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, खूब एग्जाम्पल दूंगा, खूब कहानियां सुनाऊंगा, मजा आएगा बहुत। असली पर्पज ये है मजे मजे में इकोनॉमिक्स खत्म करनी है, डर के नहीं करनी यार, है ना। दिमाग से डर एकदम निकाल दो, डर का हमारे बीच में कोई स्थान नहीं है। और कोई भी अगर लगता है चीज समझ में नहीं आई, पचास बार पूछिए, पचास बार बताऊंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जब तक क्लियर ना हो जाए, जब तक क्लियर, मैंने आपको पहले भी बताया है कि StudyIQ IAS Hindi में हम अपने फ्री बैच और पेड बैच में फर्क नहीं करते। ये एक फ्री बैच है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि यहां पे मैं आपको बताऊंगा नहीं, आपके डाउट सॉल्व नहीं करूंगा। पचास बार आपको डाउट आता है, पचास बार कोई चीज समझ में नहीं आती, आप पचास बार पूछेंगे, पचास बार बताऊंगा। एक बार भी ये नहीं कहूंगा कि पहले भी तो बता चुका हूं भाई, तो ये नहीं कहूंगा, है ना। ये कह सकता हूं, लेकिन वो तो मैं डांटता तो हर जगह हूं, तो ये मेरी आदत है। डांट स्वीकार करना सीख लीजिएगा, डांट पड़ सकती है, वो एक पार्ट एंड पार्सल है पढ़ाई का, लेकिन आ, सीखना जो है वो जरूरी है। तो पूरा सिखा के जाऊंगा, ये वादा करता हूं, ठीक है। चलो तो शुरू करें, करें किया जाए जय श्री गणेश इसका। चलो भाई, तो करते हैं अपना कार्यक्रम शुरू। और हमारा कार्यक्रम में आज जो, अच्छा सबसे पहले आपको यह बता दूं भाई, जो लोग बैच से जुड़ना चाहते हैं भाई उनके लिए हमारा लॉन्ग टर्म बैच जो है आज शाम छह बजे से शुरू हो रहा है। अब से कुछ देर बाद एजे लाइव कोड लगा के आप बत्तीस नौ सौ निन्यानवे या फिर उससे कम, जो भी प्राइस होगा इससे कम ही होगा, तो आप एजे लाइव कोड लगा के इतने में जुड़ सकते हो। पहले एक साल आपको हम एकदम बेसिक पढ़ाएंगे, एनसीईआरटी और अन्य चीजें, और उसके बाद जो है आपको एडवांस लेवल पढ़ाएंगे, ताकि आप स्पीड से ना डर जाओ और आपका हौसला ना टूटे। तो अगर आप दो हज़ार छब्बीस या सत्ताईस में एग्जाम देने वाले हो तो इससे बेहतर तरीका आपको नहीं मिलेगा। तुरंत जुड़ जाइए। तो भाई लॉन्ग टर्म बैच है ये, इससे इमीडिएटली जुड़िए, बिल्कुल भी देर मत कीजिए। और बाकी अर्जुन बैच जो है हमारा, जो दो हज़ार पच्चीस वालों के लिए है, वो तो दस तारीख से शुरू हो ही रहा है, उसमें भी आप एजे लाइव कोड लगा के जुड़ सकते हैं। चलिए साहब, अब शुरू करते हैं अपनी पढ़ाई। तो आज थोड़ा पंद्रह ही मिनट रहेंगे क्योंकि आज पहली क्लास थी, इंट्रोडक्शन था आज। कल से इंट्रो विंट्रो कुछ नहीं होगा, कल से सीधे पढ़ाई शुरू करेंगे और कुछ नहीं होगा, ठीक है जी। चलिए ये नोट भी नया कर लेते हैं क्योंकि इसमें ये सब तो कहानी आपको पता ही है, इसका क्या करना है, इसको न्यू कर लेते हैं ताकि नया वाला नोट जो है उसमें हम सीधे सीधे शुरू करें। चलिए जी, तो हम आज शुरू करेंगे Class 9th Chapter 1 से। Class 9th के चैप्टर 1 से हम लोग शुरू करेंगे आज। तो पढ़ते जाएंगे जैसे जैसे है और उसके हिसाब से हम लोग नाम रखते जाएंगे। बहुत ही आसान चैप्टर है, याद रखिएगा। एनसीईआरटी में कई बार आपको ऐसा लग सकता है कि क्या बच्चों वाली बातें हैं, पर इस बात को भी समझिए कि एनसीईआरटी किताबें बच्चों के लिए ही लिखी गई हैं, वो आपके लिए नहीं लिखी गई हैं, वो स्कूल के बच्चों की किताबें हैं। तो इसलिए कुछ चीजें आपको ऐसी लग सकती हैं कि ये तो बड़ी बच्चों वाली बातें हैं यार, ये क्या बेकार की बात है, पर कोई बात नहीं, उसको हम बर्दाश्त कर लेंगे। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो बहुत ज्यादा बचकानी है, उनको मैं छुड़वा दूंगा, कोई बात नहीं। क्योंकि याद रखिए नाइन्थ क्लास की किताब है यार, नाइन्थ क्लास का बच्चा कितना बड़ा होता है, तेरह चौदह साल का होता है। तो तेरह चौदह साल के बच्चे को समझाने की कोशिश करी गई है इकोनॉमिक्स, इसलिए ऐसे लिखा गया है। तो चैप्टर वन है पालमपुर गांव की कहानी।
यह बताता है हमको एक गांव के बारे में। ये कहानी क्या है, ये हमको बताते हैं कि भाई ये गांव की अर्थव्यवस्था जो होती है वो कैसे चलती है, ये बताने की हमको कोशिश करी गई है इस चैप्टर में। तो एकदम शुरुआत से हम पढ़ना शुरू करते हैं साथ में। तो भाई उत्पादन से संबंधित कुछ मूल विचारों से आपका परिचय कराएगा और खुद ही कहता है कि एक काल्पनिक गांव है, एक रियल गांव नहीं है, काल्पनिक गांव है। तो गांव वगैरह में एक अर्थव्यवस्था में जिस जिस तरह से उत्पादन काम करता है, वो उत्पादन कैसे काम करता है किसी गांव की अर्थव्यवस्था में, यह सिखाने का प्रयास ये चैप्टर हमको करेगा। तो गांव में क्या है, पालमपुर एक गांव है, खुद ही कहा है कि फिक्टिशियस है, एक काल्पनिक गांव है, वास्तविक गांव नहीं है। इसमें खेती जो है वो प्रमुख क्रिया है। बाकी इसके अलावा लघु स्तरीय विनिर्माण यानी कि छोटे छोटे उद्योग हैं, ऐसे कोई बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां नहीं हैं, छोटे छोटे उद्योग हैं। याद रखिएगा सारे छोटे उद्योग कुटीर उद्योग नहीं होते। अक्सर मैं देखता हूं बच्चे छोटे उद्योग और कुटीर उद्योग को एक साथ लिख देते हैं। कुटीर उद्योग वो होता है बेटा जो घर के अंदर चलता है, छोटा उद्योग वो होता है जो जिसमें 10, 20, 50 लोग काम करते हैं। आगे एमएसएमई वगैरह की परिभाषा आएगी, जिसका टर्नओवर छोटा होता है, जिसमें कम लोग काम करते हैं, छोटे स्तर का उद्योग, ठीक है। डेयरी, परिवहन इत्यादि ये सारे काम भी सीमित स्तर पे किए जाते हैं। अब देखिए, आप कुछ भी उत्पादन करने वाले हैं, आप अगर किसी भी चीज का उत्पादन करने वाले हैं उसके लिए आपको संसाधन चाहिए या फिर नहीं चाहिए। जैसे अगर मैं एकदम बेसिक तौर पे लूं, अगर मान लीजिए मैं आज आपको पढ़ाने के लिए इस लेक्चर का उत्पादन कर रहा हूं, ये एक लेक्चर भी एक प्रोडक्ट है, एक उत्पाद है जिसका मैं उत्पादन कर रहा हूं, आप तक पहुंच रहा है ये लेक्चर, ठीक है। इसके लिए भी मेरे को संसाधन चाहिए कि नहीं चाहिए? क्या संसाधन चाहिए? मुझे ये बोर्ड चाहिए। अगर ये बोर्ड नहीं होगा तो मैं कैसे पढ़ाऊंगा? ये मेरे सामने जो एक कैमरा है, ये एक मुझे संसाधन चाहिए। ये जो लाइटें इस कमरे में लगी हैं जिसके कारण मैं आपको इतना अच्छे से दिखाई दे रहा हूं, लाइटें अगर खराब हो जाएं तो मैं गंदा दिखाई दूंगा, आपको दिखूंगा ही नहीं, ठीक है। ये माइक है जिसके जरिए मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है। एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है जिसके जरिए ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, यूट्यूब पे आपके आप तक पहुंच रहा है। ये सारे संसाधन हैं, ये सारे फिजिकल संसाधन हैं। एक मेरा ज्ञान है, भाई एक अध्यापक मेरे को आता है ये विषय, इसलिए मैं पढ़ा सकता हूं। अगर आप मुझे बोले कि कुछ हिंदी साहित्य पढ़ा दो तो मैं नहीं पढ़ा सकता क्योंकि मुझे आता ही नहीं वो। तो यार समझ रहे हो कि नहीं, अध्यापक का ज्ञान भी एक संसाधन है। तो कई प्रकार के संसाधनों की आवश्यकता होती है। आप कुछ भी उद्योग कर रहे हो, आप खेतीबाड़ी कर रहे हो, आपको जमीन चाहिए, आपको पानी चाहिए, आपको धूप चाहिए, आपको बीज चाहिए, आपको उर्वरक चाहिए, आपको पशु चाहिए, कई बार खेती की प्रक्रिया के लिए हल चाहिए, ये सारी चीजें चाहिए कि नहीं चाहिए? तो अब इसमें क्या है, जो संसाधन आपको चाहिए, कुछ संसाधन उनमें से प्राकृतिक होते हैं भाई, ठीक है। जो संसाधन आपको चाहिए, ये बात समझ रहे हैं कि नहीं, कि आपको जिन संसाधनों की आवश्यकता है किसी भी उत्पादन के लिए, वो संसाधन क्या-क्या हो सकते हैं? प्राकृतिक हो सकते हैं, जैसे खेती के मामले में आपको क्या बताया मैंने, धूप चाहिए आपको, पानी चाहिए, प्राकृतिक है, आप धूप पैदा थोड़ा ना करते हो, धूप तो है प्रकृति में, आप उसका प्रयोग करते हो। कई बार या तो ये संसाधन प्राकृतिक होते हैं, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। प्राकृतिक होने के अलावा और क्या-क्या मानव निर्मित हो सकते हैं, मानव प्रयास हो सकते हैं, मुद्रा हो सकते हैं, इसको हम लिख लेते हैं। प्राकृतिक हो सकते हैं, मानव निर्मित हो सकते हैं, जैसे हल हो गया, हल प्रकृति में तो नहीं मिला, आपने बनाया, किसी कारखाने में बना होगा, मानव निर्मित है। मानव प्रयास, बात सही है कि नहीं है? मानव प्रयास जिसको हम कहते हैं लेबर, श्रम। मानव प्रयास क्या है? श्रम है। खेती कर रहे हो, अगर किसान श्रम नहीं करेगा तो खेती हो सकती है क्या? क्या यह संभव है? मानव प्रयास भी तो उत्पादन का एक संसाधन ही है, इसको हम कहते हैं उत्पादन के लिए संसाधन, उत्पादन के संसाधन, ठीक है। और इसके अलावा मुद्रा, मुद्रा कैसे हो गई यार संसाधन? क्या लगता है, कोई बताएगा मुद्रा कैसे हो गई यार उत्पादन का संसाधन? भाई कोई भी बिजनेस शुरू करना है, खेती भी करनी है, आप में से कई लोग किसान परिवार के होंगे, पैसे के बिना हो सकता है क्या? आप ये बताइए। अगर मुझे ये लेक्चर सीरीज बनानी भी शुरू करनी है तो ये सारी चीजें जब आई तो इनमें पैसा लगा कि नहीं लगा? आप अगर किसान भी हो, आप अगर खेती बाड़ी भी शुरू करने जा रहे हो, तो भाई खेती बाड़ी के लिए आपको पहले जो है भाई आपको आमदनी कब होगी, आय कब होगी? जब आपकी फसल उग जाएगी, आप काट के उसको बेच दोगे, आय तो आपको तब होगी। और खर्चा आपको कब करना है? आज करना है। खर्चा तो आपको फसल बोते हुए करना है ना, फसल को सिंचाई करते हुए करना है, फसल की देखभाल करते हुए करना है, उसकी कटाई करते हुए करना है, आमदनी एंड में होगी। तो ये जो गैप है बेटा, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? आपके खर्चे, अगर आप मान लीजिए कृषि करते हैं तो कृषि में आपके खर्च और आपकी आय के बीच में एक समय का अंतराल है। समय अंतराल है कि नहीं है भाई? फसल आप खर्चा तो आप लगातार करते ही रहते हो ना, पहले दिन से खर्चा कर रहे हो, लेकिन आय होनी कब शुरू होती है? जब आपकी फसल कट के बिक जाती है। ऐसे किसी भी चीज का उत्पादन, मेरी एक फैक्ट्री है जो मोबाइल फोन बनाती है, मोबाइल फोन बनाने की फैक्ट्री में यार पैसा तो मैं आज से लगा रहा हूं ना, कमाई कब होगी? जब ये फोन बिक जाएंगे। तो बिकेगा आज थोड़ा ना, बन, बना, बनने में समय लगेगा, दुकान तक पहुंचने में समय लगेगा, मार्केटिंग का समय जाएगा। उसके बाद भाई पिक्चर, फिल्म बड़ा क्लासिक एग्जांपल है कि कोई फिल्म बनती है तो फिल्म यार जब वो आप जाके सिनेमा हॉल में टिकट खरीदते हो, कमाई तो तब होती है, लेकिन खर्चा तब से होना थोड़ा ना शुरू हो जाता है। खर्चा तो यार पहले दिन से शुरू हो जाता है। आप शूटिंग के लिए अपने क्रू को लेकर आप मुंबई गए, मुंबई से बाहर गए, लंदन गए, फ्री में थोड़ा ना जा रहे हो यार, पैसे लग रहे हैं कि नहीं लग रहे? आपका टेक्नीशियन है, आपका क्रू है, वो खाना खाएगा, उनकी फीस, उनका मेहनताना, आपने शूटिंग के लिए कोई लोकेशन भाड़े पर ली, उसका किराया, ये सब तो पहले दिन से चालू हो जाता है यार। इसमें थोड़ा ना कोई टाइम लगता है कि भैया नहीं ये तो हम बाद में चालू करेंगे, ये तो पहले दिन से शुरू हो जाता है। तो बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो हर चीज में क्या होता है कि आमतौर पे खर्चे और आय के बीच में एक समय अंतराल होता है और इस समय अंतराल में आपको कहीं से मुद्रा की आवश्यकता होती है। इसी को हम कहते हैं उत्पादन में निवेश। बात समझ रहे हो कि नहीं? यह आपका उत्पादन में निवेश है, इसीलिए आपके यहां पैसा, मुद्रा जो है, यह भी उत्पादन का बहुत इंपॉर्टेंट संसाधन है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अगर ऐसा हो रहा होता कि मैं जो है, जैसे अक्सर लेखकों के साथ होता है, कई बार कुछ चीजें ऐसी भी हैं, इसका अपवाद भी है। जैसे लेखक को अक्सर क्या मिलता है, मान लीजिए मैं कोई बहुत बड़ा लेखक हूं, है ना, मैं चेतन भगत है, बहुत बड़े लेखक हैं भाई, तो चेतन भगत को अब क्या होता है, अगली किताब लिखने का एडवांस पहले ही मिल जाता है। अब चेतन भगत तो बहुत बड़े लेखक हैं, बहुत लोग जानते हैं उनको, हर किसी को पता है कि वो लिखेंगे तो बिकेगी तो है ही किताब। तो इसलिए चेतन भगत के साथ ये साइकिल उल्टी हो जाती है। चेतन भगत जब किताब लिखने बैठते हैं तो चेतन भगत को पब्लिशर पहले ही अप्रोच कर लेते हैं, कह देते हैं यार तुम खर्चा अर्चा करते रहना। अभी चेतन भगत भी अपनी किताब के लिए रिसर्च करते होंगे, चार जगह घूमते होंगे, सौ लोगों से मिलते होंगे, लेकिन उनको पैसा पहले ही मिल जाता है। पब्लिशर उन्हें एक करोड़ रुपया पहले ही दे देता है। एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूं, मेरे को एग्जैक्ट अमाउंट पता नहीं है। एक करोड़ रुपए पब्लिशर ने पहले ही दे दिए कि आप रख लो, आपका एडवांस है ये। तो अक्सर बहुत सारे धंधों में हम एडवांस देते हैं कि नहीं देते? तो एडवांस क्या होता है? एडवांस बेसिकली खर्च और आय के इस समय अंतराल में खर्चा चलाने का एक माध्यम होता है। बात समझ में आ रही है कि नहीं? यह एडवांस का आर्थिक लॉजिक है। एडवांस का आर्थिक लॉजिक समझिए। आप जैसे मान लीजिए शादी ब्याह में हलवाई को बुक करते हैं, तो कहता है कि नहीं कहता कि सर टोटल खर्चा आएगा पचास हजार रुपए, बीस हजार रुपए आपको एडवांस देने पड़ेंगे। कहता है कि नहीं कहता हलवाई कई बार आपसे? क्यों लेता है एडवांस? एक तो सुरक्षा वाली बात है कि थोड़ा पैसा तो अभी आ जाए, और दूसरा यह है कि सर आप मुझे पूरा बिल तो बाद में दोगे। बात सही है कि नहीं है? लेकिन तब तक के लिए मैं जो सामान खरीदूंगा अपने मजदूर को तो मैं आज ही पैसे दूंगा ना, मजदूर को थोड़ा ना बोलूंगा बाद में दूंगा तेरे को पैसे भाई। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो भाई इसके लिए मुझे थोड़ा एडवांस चाहिए। तो एडवांस जो होता है वो इस प्रक्रिया को रिवर्स करता है। ये बात समझ में आ गई? ये लॉजिक याद रखिएगा, एकदम लॉजिकल, मुश्किल तो नहीं लग रहा है बिल्कुल भी, बेसिक लॉजिक है, यही इकोनॉमिक्स होती है और कुछ होता नहीं है। ठीक है जी। तो एडवांस जब आप देते हो किसी चीज का तो ये प्रक्रिया जो है ये रिवर्स हो जाती है। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं हमारी किताब आगे क्या कहती है। तो ये तो बहुत ही बेकार की चीज है कि भैया ऐसे ऐसे यहां पे जुड़ा हुआ है। गांव के अंदर का एक आर्थिक संरचना बताई है कि करीब साढ़े चार सौ परिवार रहते हैं। अधिकांश जो ऊंची जाति के लोग हैं उनके बड़े बड़े घर हैं, ईंटों के बने पक्के घर हैं। दलित लोग जो हैं वो करीब एक तिहाई हैं, लेकिन एक कोने में बहुत छोटे छोटे घास फूस के घरों में रहते हैं। तो एक आर्थिक फर्क दिखाया है। गांव में अक्सर हम ये कहते हैं, ये एक बहुत कॉमन फैक्टर है, हम लोग बहुत कॉमन ये बात कहते हैं कि सर जाति पर आधारित नहीं, आर्थिक आधार पर आरक्षण इत्यादि होना चाहिए। आप में से बहुत लोग क्लासेस में लिखते हैं, तो याद रखिएगा जाति और अर्थव्यवस्था में ज्यादा फर्क है नहीं भारत में अभी भी। अगर आप कोई भी सर्वेक्षण देखेंगे तो आप पाएंगे कि सबसे ज्यादा निर्धन लोग जो हैं वो वास्तविकता में दलित ही हैं। तो जातीय आधार पर अगर आप सेग्रीगेशन देखेंगे तो वो आर्थिक सेग्रीगेशन से लगभग समानांतर है। इस बिंदु को भी मैं लिख देता हूं कि जातीय फर्क जो है, आप अगर देखेंगे जातीय वर्गीकरण जो है उसमें और आर्थिक वर्गीकरण में बहुत साम्यता है। यह बिंदु हमेशा याद रखिएगा कि जो आदमी जातीय वर्गीकरण में नीचे है वो आर्थिक वर्गीकरण में भी नीचे ही है। इनमें आपको साम्यता देखने को मिलती है। साम्यता मतलब पैरेलल, दोनों एक दूसरे के पैरेलल चलते हैं। जो व्यक्ति दलित है आमतौर पे वो गरीब भी पाया जाता है। ठीक है, ये बात एकदम स्पष्ट है। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे, सीधा सीधा ये शब्द नहीं लिखे एनसीईआरटी ने, लेकिन यहां पर यह बताने की कोशिश करी है। तो एक तो कृषि होती है और गैर कृषि चीजें होती हैं। चलिए अब देखिए यहां पर आता है ये उत्पादन के फैक्टर पे, इसको हम समझ लेते हैं। इस पे UPSC में इस साल प्रीलिम्स में सवाल आया था। ठीक है, तो उत्पादन का उद्देश्य ऐसी वस्तुएं और सेवाएं उत्पादित करना है जिनकी हमें जरूरत है। भाई सीधी सीधी बात है, आप ऐसी चीजों का उत्पादन करना है। चार चीजें आवश्यक हैं उत्पादन करने के लिए, भूमि, श्रम, ठीक है, भौतिक पूंजी, ठीक है, और आखिरी हो गई मानव पूंजी। ये मैं आपको समझाऊंगा, इनको कहते हैं उत्पादन के कारक। ठीक है जी, क्लियर हो गया। तो भाई भूमि तो आपको पता ही है, अगर आपको कुछ भी उत्पादन करना है तो आपको चाहिए उत्पादन के कारक, factors of production, कि ये चीजें तो होनी ही चाहिए। तो क्या-क्या ये होती हैं? सबसे पहला हो गया भूमि, ठीक है, क्लियर हो गया। दूसरा हो गया भौतिक पूंजी, यानी कि संसाधन, पैसा इत्यादि। तीसरा हो गया आपका वित्त, यानी कि पैसे और पूंजी, वित्त से बेहतर शब्द पूंजी है, आपको बताऊंगा। और चौथा हो गया आपकी मानव पूंजी, यानी कि मानव का श्रम। ठीक है जी, अब एक बार जल्दी से इसको देख लेते हैं किताब क्या कहती है। किताब ये कहती है, भूमि की तो बताने की जरूरत नहीं है कि देखो आप कुछ भी कर रहे हो जमीन चाहिए, आप खेती कर रहे हो, आप खनन कर रहे हो, आप उद्योग धंधे कारखाना चला रहे हो, आप, मैं पढ़ा रहा हूं, पढ़ाने के लिए भी मेरे को जगह चाहिए कि नहीं चाहिए? भाई भले ही मैं ऑनलाइन पढ़ा रहा हूं, मेरे को एक कमरा तो चाहिए डिलीवर करने के लिए लेक्चर। तो जमीन, स्थान की आवश्यकता तो हमेशा रहेगी। कोई भी उद्योग धंधा बिजनेस ऐसा नहीं है जो स्थान के बिना हो सकता है, यह बात तो क्लियर है। दूसरा फैक्टर है बेटा श्रम। श्रम तो एकदम क्लियर है, ठीक है। तो भाई श्रम तो आपको चाहिए ही चाहिए। इसको मैं I think कुछ मैंने ऑर्डर उल्टा सीधा कर दिया, इसको दोबारा लिख के देते हैं, ठीक है, ताकि ऑर्डर उल्टा सीधा ना हो। इसका ऑर्डर हम जो है ठीक से रखेंगे। हाँ, इसको एक एक करके ही लिखेंगे। तो भूमि तो हम समझ ही गए, इसको एक बार हटा देते हैं, एक एक करके ही लिखेंगे ताकि ऑर्डर जो NCERT वाला है हम वही लिखें, वो बेहतर रहता है। दूसरी चीज हो गई श्रम, इसको भी समझाने की आवश्यकता नहीं है। क्या आप मुझे दुनिया का कोई भी ऐसा उत्पादन बता सकते हो जो श्रम के बिना हो जाता हो? जवाब है नहीं। किसी ना किसी का तो श्रम लगेगा ही ना यार। अब पढ़ाने वाले का श्रम लगेगा, नोट्स कराने वाले का श्रम लगेगा, ये जो प्लेटफॉर्म जिस पे आप देख रहे हो इसको किसी ने बैठ के कोडिंग करके बनाया होगा, उसका श्रम लगा। तो भूमि और श्रम तो एकदम ऑब्वियस है, मेरे को बताने की आवश्यकता नहीं है। जब तक हम कृषि करते थे तब ऑब्वियसली भूमि का मतलब होता था कृषि वाली भूमि। अब ये दुकान भी हो सकती है, अब ये कारखाना भी हो सकती है, ठीक है। श्रम तो मैं बताने की आवश्यकता है नहीं, कुछ भी हो आपको श्रम तो करना ही पड़ेगा। तीसरा फैक्टर जो होता है बेटा वो होती है भौतिक पूंजी। भौतिक पूंजी मतलब वो चीजें जिनका आप उत्पादन की प्रक्रिया में प्रयोग करते हो। भौतिक पूंजी जैसे उत्पादन के प्रत्येक स्तर पे अपेक्षित कई तरह के आगत, कि आप जब किसी चीज का उत्पादन करोगे तो आपको कई तरह की चीजों का प्रयोग करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें क्या है, एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, देखो इसमें दो तरह की होती है पूंजी। भौतिक पूंजी जो है ये दो तरह की होती है, मैं आपको यहां बता देता हूं। एक होती है स्थायी पूंजी और एक होती है गतिशील पूंजी, ठीक है जी। स्थायी पूंजी बेटा वो होती है जो उत्पादन की प्रक्रिया में खराब नहीं होती, खत्म नहीं होती, खराब हो सकती है। जैसे मान लीजिए मैं ये लेक्चर अभी डिलीवर कर रहा हूं, तो मेरे सामने क्या है, एक कैमरा है। क्या इस लेक्चर के बाद ये कैमरा बेकार हो जाएगा, मुझे फेंकना पड़ेगा? नहीं, खराब थोड़ा ना होगा भाई। हो सकता है दो चार पांच साल चल के खराब हो जाए, वो एक अलग बात है, लेकिन खत्म तो नहीं हो रहा ना, ये बात क्लियर है। तो कैमरा क्या हो गया, स्थायी पूंजी हो गई, जो टिकाऊ होती है, लंबे समय तक टिकती है, उसको आप कहते हो आपकी स्थायी पूंजी। गतिशील पूंजी वो होती है जो निरंतर समाप्त होती रहती है, जो निरंतर कम होती है। जैसे मान लो मेरा खेती का है, मैं खेती करता हूं, मैं उर्वरक डालता हूं, तो भाई उर्वरक एक ऐसी चीज है, मैंने डाल दी वो खत्म हो गई, और लानी पड़ेगी मेरे को। या मेरा ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस है, मैं अपनी गाड़ी में डीजल डालता हूं, वो डीजल जो है वो खत्म होता रहता है लगातार। जैसे ही मैं एक ट्रिप मार के आता हूं, मैं, मैं टैक्सी चलाता हूं, डीजल खत्म हो रहा है। तो अगर मैं टैक्सी चलाता हूं तो मेरा स्थायी पूंजी क्या है? मेरी स्थायी पूंजी है गाड़ी, और मेरी गतिशील पूंजी क्या है? गाड़ी में डला हुआ डीजल। समझ में आया कि नहीं आया? यह फर्क जो है, यह फैक्टर समझ में आया कि नहीं आया, यह बताइए कि वो चीज जो लगातार खत्म होती रहती है वो कहलाती है आपकी गतिशील पूंजी, और जो आपकी लगातार खत्म नहीं होती वो कहलाती है स्थायी पूंजी। अब आपको यहां पर एक छोटा सा ब्रेक देकर मैं आपको यह सवाल दिखाता हूं। यह सवाल बेटा 2024 के UPSC प्रीलिम्स का है। आप कहते हैं UPSC में तो क्या सवाल पूछे जाते हैं भैया, बहुत मुश्किल आता है। देखो क्या मुश्किल है, देखो इनमें से ये भौतिक पूंजियों के संदर्भ में इन युग्मों पर विचार कीजिए। किसान का हल कार्यशील है कि स्थायी है, यह बताना है आपको। अभी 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 आपको पढ़ाया दो मिनट पहले, बता सकते हो कि नहीं? भाई किसान खेती कर रहा है तो हल खर्च छोड़ना हो रहा है, हो सकता है कुछ साल में खराब हो जाए, लेकिन ऐसा होना है कि हल इतना बड़ा था, खेती शुरू करते हुए अब इतना हो गया, इतना हो गया, इतना हो गया और कम हो गया, ऐसे थोड़ा होगा। तो हल जो है निश्चित तौर पे स्थायी पूंजी है, कार्यशील पूंजी नहीं है। तो पहला आपका गलत हो गया। कंप्यूटर स्थिर पूंजी है कि नहीं है? अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मेरे आगे कंप्यूटर है जिसपे एक सॉफ्टवेयर चल रहा है जिससे मेरा लेक्चर आप तक पहुंच रहा है, ठीक है। तो ये ये लेक्चर खत्म हो जाएगा तो कंप्यूटर फेंक थोड़ा ना दूंगा मैं, कंप्यूटर पर अगला लेक्चर भी दूंगा यार। तो ये खराब हो सकता है लेकिन खर्च नहीं हो रहा लगातार, तो ये क्या है? ये स्थिर पूंजी है, ये सही है। बुनकर द्वारा प्रयोग किया जाने वाला सूत, बुनकर मान लीजिए साड़ी बना रहा है एक, तो जैसे जैसे साड़ी बना रहा है वैसे वैसे सूत खर्च हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो सूत क्या हो गया? सूत हो गया कार्यशील पूंजी, ठीक है जी। और तो ये आपका गलत हो गया। और पेट्रोल कार्यशील पूंजी है कि नहीं है? आपको बताया था गाड़ी में पेट्रोल डालोगे, गाड़ी चलाओगे तो खर्च तो होता ही रहेगा, जो लगातार खर्च हो रहा है वो कार्यशील है, तो ये सही है। तो आपका दूसरा और चौथा युग्म सही है, पहला और चौथा युग्म गलत है। यही पूछा गया था कितने सही सुमेलित हैं, दो सही है। 2024 के प्रीलिम्स का सवाल है बेटा, ये सीधा एनसीईआरटी से पूछा गया है। लोग कहते हैं पता नहीं क्या UPSC पूछता है, ये देखो ये पूछता है, एनसीईआरटी का सीधा सवाल पूछा है, एनसीईआरटी के नाइन्थ क्लास के दूसरे पेज पे लिखा हुआ है, वो UPSC ने पूछा है। आप पढ़ेंगे नहीं लोग तो लोगों को टफ लगेगा, अब पढ़ के जाओगे तो आसान लगेगा, नहीं पढ़ के जाओगे तो सब कुछ ही मुश्किल है यार, फिर तो बिना पढ़े जाओगे फिर तो सब कुछ ही मुश्किल है दोस्त, अपना नाम और रोल नंबर के अलावा। तो वही वाली बात है, देखो एनसीईआरटी के दूसरे पेज पे लिखा हुआ है, आपने नहीं पढ़ा तो आपकी प्रॉब्लम है दोस्त ये तो, ठीक है जी। ये क्लियर हो गया, ये समझ में आ गया, सीधा सीधा सवाल है बिल्कुल, देखो जो आपको अभी पढ़ाया है उसके आधार पे। अब इसके अलावा ठीक है जी, ये क्लियर हो गया, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। और आपके चौथे प्रकार की पूंजी क्या है? वो है मानव पूंजी। मानव पूंजी क्या होती है भाई? मानव पूंजी जो है ज्ञान, भाई जो मैं आपको पहले भी बताया। चौथी है मानव पूंजी, मानव पूंजी है ज्ञान।
कि यार मैं आपको इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूं, मुझे आता ही नहीं होगा तो मैं कैसे पढ़ाऊंगा। किसान को अगर खेती बाड़ी की जानकारी होगी ही नहीं तो वो कैसे करेगा, ठीक है, ये होती है मानव पूंजी। चलिए तो आज इतना ही रुक, यहीं पर रुकते हैं। इसको आप याद रखिएगा, वो सवाल भी मैं आपको भेज दूंगा टेलीग्राम पर, और आप जो है इसको भी देख सकते हैं, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। आगे हम इसी चैप्टर में आगे कंटिन्यू करेंगे। हम बुधवार को बुधवार को हम शाम को पांच बजे इसी चैप्टर में कंटिन्यू करेंगे, और तब हम जो है ये शुरुआत का इंट्रो विंट्रो नहीं होगा तो ज्यादा कवर करेंगे। जाते जाते आपको फिर बता दूं, हमारा लॉन्ग टर्म बैच जो है भाई आज से शुरू हो रहा है शाम छह बजे से, तो अगर आप अब तक जुड़े नहीं हैं तो जुड़ जाइए। आज पांच अगस्त है, शाम छह बजे से शुरू हो जाएगा। एजे लाइव कोड लगाइए, बत्तीस नौ सौ निन्यानवे में जुड़ जाइए, या उससे कम में, उससे कम ही होगा कुछ ना कुछ। एक बार आपको सिलेबस जो है वो स्लो पेस पे आसानी से कराया जाएगा, बेसिक वाला पार्ट, फिर आपको एडवांस पार्ट कराया जाएगा। बिल्कुल देर मत कीजिए, आज ही जुड़ जाइए। इस क्लास से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।